जय हिंद जय भारत दोस्तों, बहुत ही समय बाद फिर से आपका भाई आ गया है video लेकर के, जो कि आप इस video में जो चीज़ आप इस video में सीखेंगे वो बहुत ही आसान है। वो आसान क्या है, आप यहाँ पर देखिएगा तो आसानी से आपको दिख रहा होगा जंतु कोशिका एवं पादप कोशिका। अब ये आपको दिखाने का मतलब क्या है, तो आज के इस video में मैं आपको सिखाऊंगा क्या कि जंतु कोशिका में क्या-क्या नामें आती हैं वो आपको क्लियर करूंगा, और साथ ही पादप कोशिका में क्या-क्या नामें आते हैं ये आपको मैं क्लियर करूंगा, ठीक है, और वो भी tric के माध्यम से। तो यहाँ पर अगर आप जंतु कोशिका एवं पादप कोशिका का अगर आप इंग्लिश देखेंगे तो आपको ये मिलेगा क्या है, animal cell and plant cell. Animal cell यानी जंतु कोशिका एंड plant cell जिसे हम कहते हैं पादप कोशिका। ये छोटी-छोटी बात तो आप सबको पता ही होगा। बढ़ते हैं tric की ओर और अब हम समझते हैं कि जंतु कोशिका में क्या-क्या चीज़ें होती है एंड पादप कोशिका में क्या-क्या चीज़ें होती है। तो यही अब हम क्लियर करने वाले हैं, तो ध्यान से देखिएगा और जो मैं आपको बताऊंगा वो आप इजीली समझ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप ख्याल रखिएगा और आगे बढ़ते हैं और देखिएगा तो आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ होगा कि जंतु कोशिका और साथ ही यहाँ पर tric लिखा हुआ है। तो जंतु कोशिका में क्या-क्या नाम आते हैं, क्या-क्या चीज़ें वहाँ पर होती है, वो आपको tric के माध्यम से जो हमारा tric आ जाता है वो यहाँ पर ये रही tric. अब tric नहीं है, मैंने यहाँ पर सजा कर लिख दिया, अगर आप पढ़ेंगे तो आप tric जैसा ही आपको लगेगा। तो यहाँ पर लिखा माइको केक रस पलारी गोल्जी अंत, यही आपका है tric. तो फिर से आप यहाँ पर पढ़ने का प्रयास कीजिए कि लिखा होगा कि माइको केक रस पलारी गोल्जी अंत, तो ये आपका tric है और इसी tric से हम पता कर लेंगे कि जंतु कोशिका में क्या-क्या चीज़ें उपस्थित होती है। तो यहाँ पर आप video की क्वालिटी को आप बढ़ा लीजिए जिससे आपको आसानी से देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप आसानी से देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा माई, माई यानी हम कहेंगे माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। और इसके बाद हमारा आ जाता है को, को यानी हम कहेंगे कोशिका द्रव्य। और इसके बाद हमारा आ जाता है के क, तो के यानी के से हो गया आपको केंद्रिका, और क यानी यहाँ पर के समझिए जिसे हम कहेंगे केंद्रक, ओके। और इसके बाद यहाँ पर आ जाता है हमारा रस, तो रस से आप समझिए रसधानी। और इसके बाद है पलारी, पलारी में आप आएंगे तो पला, पला से हो जाएगा आपको प्लाज्मा झिल्ली एंड री से आपका हो जाएगा रिक्तिका। और इसके बाद आ जाता है हमारा गोल्जी, गोल्जी से आपका हो जाएगा गोल्जी काय। और इसके बाद हमारा हो जाएगा अंतः से आपका हो जाएगा क्या, यहाँ पर देख सकते हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका।
तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि जंतु कोशिका में क्या-क्या चीज़ें उपस्थित होती है, तो आप यहाँ पर क्या कहिएगा कि माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका द्रव्य, केंद्रिका और केंद्रक और रसधानी और प्लाज्मा झिल्ली और रिक्तिका और साथ ही गोल्जी काय और इसके बाद अंतःप्रद्रव्यी जालिका, ये सब चीज़ें हमारे जंतु कोशिका में उपस्थित होते हैं, यानी मौजूद होते हैं, यानी वहाँ पर होते हैं। ओके, तो यह बात बहुत ही आसानी से आप समझ गए होंगे। और यह, यह हमारा क्या है, ट्रिक है और ज़्यादा कोई खास ट्रिक नहीं है, आप इससे इजीली समझाने के लिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ओके, तो यहाँ पर आपको क्लियर हुआ या नहीं हुआ, अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर। तो आगे हमारा आ जाता है पादप कोशिका। अब पादप कोशिका का हमारा क्या ट्रिक है याद करने का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यार लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको ट्रिक में लिखा होगा राइगो हरी के के कोरी माई कोकी, यही आपका ट्रिक है। तो यहाँ पर आप दोबारा से पढ़िए, आपको याद हो जाएगा, राइगो हरी के के कोरी माई कोकी, ठीक है। तो यहाँ पर इसका क्या मतलब है, तो राई, राई का मतलब राइबोजो, राइबोसोम, और गो का मतलब आपका होगा गोल्जी काय, और इसके बाद आ जाएगा हमारा हरी, हरी का मतलब आप समझिए हरित लवक, जिसे हम कहते हैं क्लोरोप्लास्ट, और इसके बाद हमारा आ जाता है के के, के के यानी के से हो गया आपका केंद्रक, और एक हो गया हमारा के से केंद्रिका, ठीक है। और इसके बाद हमारा आ जाता है कोरी, कोरी यानी को से हो गया कोशिका झिल्ली, और री से हो गया आपको रिक्तिका, ठीक है। और इसके बाद हमारा आ जाता है माई, माई यानी समझिए माइटोकॉन्ड्रिया, और इसके बाद हमारा आ जाता है कोकी, कोकी यानी आप समझिए क्या, को से हो गया आपको कोशिका भित्ति, और की से आप समझिए, सॉरी यहाँ पर आप की है तो यहाँ पर आप के समझिएगा, तो के से आपका हो गया, सॉरी यहाँ पर आप को समझिएगा ना, तो को से आपका हो जाएगा क्या, कोशिका द्रव्य। अगर आपसे पूछ दिया जाए, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, जरा सा मैं क्लियर कर रहा हूँ, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि पादप कोशिका में क्या-क्या चीज़ें उपस्थित होती है, तो आपको क्या लिखना है, राइबोसोम, गोल्जी, गोल्जी काय, और इसके बाद हरित लवक, और इसके बाद केंद्रक केंद्रिका, कोशिका झिल्ली, रिक्तिका, माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका भित्ति एंड कोशिका द्रव्य। ये सब चीज़ें आपको पादप कोशिका में देखने को मिलते हैं। उम्मीद है कि आप पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर आपको दिखलाने का प्रयास कर रहा हूँ, आप यहाँ पर लिख लीजिए। तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट लीजिए। पादप कोशिका को याद करने के लिए यहाँ पर मैंने ट्रिक लिख दिया है और आप इसी इससे आप इजीली समझ पाएंगे। ओके, तो यहाँ पर आप लिख लीजिए। और इसके बाद हमारा आ जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं जंतु कोशिका, जिसको मैंने यहाँ पर ट्रिक दे दिया है।
ठीक है, तो यहाँ पर आज के इस video में इतना ही। अगर मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप ज़रा सा भी कुछ सीखते हो ना तो इस चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं हमेशा आपको video लाता रहता हूँ और आपको कुछ ना कुछ तो ज्ञान ज़रूर मिलेगा। ओके, तो मिलता है आपका भाई एक और नए दिन और नए video के साथ। तब तक के लिए बने रहो यार और जुड़े रहो, और कोई दिक्कत हो ना तो यार नीचे ज़रूर लिखना। ओके।